नमस्कार, मैं Deepak Baisla आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइस, चैनल पे नए हो तो वीडियोस को लाइक कर दे, शेयर कर दे और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नीचे लाल बटन उसको दबाएं ताकि कोई भी लेटेस्ट वीडियो आए, लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आए तो आपको सबसे पहले मिले। सो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं दो ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में जो कि रिलेटेड है NGO से। बिल्कुल, अगर आपने फॉर्म 10A पहले अप्लाई किया हुआ था तो अब आपको फॉर्म 10AB में अपना रिन्यूअल डालना है या फॉर्म 10AB में आपको अप्लाई करना है अपना फाइनल registration 80G 12A के लिए, तो उसकी जो ड्यू डेट है उसकी एक्सटेंशन की बात करने वाला हूँ। दूसरा जो यहाँ पे एक बहुत बड़ा फंक्शन मैं कह सकता हूँ एनेबल हुआ है Income Tax की वेबसाइट पे। बिल्कुल, अगर आप अपने NGO के क्रेडेंशियल से लॉगिन करते हैं Income Tax के अंदर तो आपको वहाँ पे लाइव दिखाने जा रहा हूँ कि अब आप अपने फॉर्म 10AC जो आपको ऑर्डर मिलता है उसको आप साथ में अब सरेंडर भी कर सकते हो ईजिली। सो गाइस, पहले मैं बात करता हूँ हमारे पहले अपडेट की जो कि हमारा सर्कुलर नंबर आठ बटे दो हज़ार बाईस इशू हुआ है इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को। बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों, ये 80G 12A के registration से रिलेटेड है। आपकी NGO में अगर आपके NGO अभी तक registration नहीं किया है तो आप मेरी इस वीडियो पे जाके registration अप्लाई कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस मैंने इसके अंदर समझा रखा है कि कैसे कैसे आपको फॉर्म 10A अप्लाई करना है। इसके अलावा फॉर्म 10A या 10AB के अंदर क्या डिफरेंस है वो भी मैंने इस वीडियो के अंदर बताया हुआ है, तो आप इस वीडियो को हमारी जरूर रेफर करें। इसका जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है जी। अब मैं बात करता हूँ सर्कुलर के बारे में, तो आप देख सकते हैं कि सर्कुलर के अंदर यहाँ पे लिखा गया है कि जो हमारा फॉर्म 10AB इलेक्ट्रॉनिकली फाइलिंग होनी थी, यानी कि जो हम इसको ई फाइलिंग कर रहे थे तो उसके अंदर काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही थी, काफ़ी प्रॉब्लम्स फेस हो रही थी NGO के द्वारा और प्रोफेशनल्स के द्वारा। तो उसकी जो लास्ट डेट थी फॉर्म 10AB की वो 31 मार्च 2022 थी। अब गाइज इसके अंदर मैं बता दूं आपको कि जिन्होंने फॉर्म 10A पहले अप्लाई किया हुआ था तो उनको विद इन छः महीने के अंदर फॉर्म 10AB अप्लाई करना था जब उनकी NGO की एक्टिविटी स्टार्ट हो गई उसके छः महीने के अंदर, या फिर 31 मार्च यहाँ पे हमारे पास ड्यू डेट थी। लेकिन गवर्नमेंट ने जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको देखते हुए डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। 30 सितंबर 2022 यहाँ पे डेट जो है वो बढ़ा दी गई है। इसका मतलब ये कि जो टाइम लिमिट है ई फाइल करने की 10AB को, अब वो 31 मार्च से लेके 30 सितंबर 2022 हो गई है, यानी कि 30 सितंबर 2022 तक आप अपना फॉर्म 10AB के अंदर 80G 12A का जो registration है उसको अप्लाई कर सकते हैं। नाउ मैं बात करता हूं सेकंड अपडेट की, तो मैं आपको लाइव दिखाने जा रहा हूं जो कि हमारा फंक्शन अनेबल हुआ है Income Tax की वेबसाइट पे NGO के लिए। बिल्कुल, तो मैं सबसे पहले Income Tax की वेबसाइट खोलूंगा, income tax India e filing dot G O V dot in पे एंटर करेंगे। आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे अपने लॉगिन क्रेडेंशियल्स के, जो भी आपके NGO के लॉगिन क्रेडेंशियल्स हैं, देन कंटिन्यू एनेबल करके आप यहाँ पे डालेंगे password, then continue. So guys, ये मेरा खुल चुका है मेरी NGO का डैशबोर्ड पेज। तो आपने क्या करना है, ई फाइल पे जाके Income Tax फॉर्म पे जाके व्यू फाइल फॉर्म्स, यानी कि बेसिकली पहले आपने 80G 12A अप्लाई किया हुआ है। तो जैसे इस केस में देख सकते हैं कि मेरे यहाँ पे दो फाइलिंग्स हुई थी 10A की। मैंने यहाँ पे क्लिक किया, सो गाइस, जो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट अपडेट है वो ये है कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन है टेन ए का और उसकी रिसिप्ट का अटैचमेंट्स को डाउनलोड करने का ऑप्शन है, जो कि पहले से था। यानी कि जब हमारी नई वेबसाइट बनी तो धीरे धीरे ये सारे फंक्शंस हमारे एनेबल हुए। अब जो यहाँ पे लेटेस्ट जो फंक्शन एनेबल, एनेबल हुआ है हमारी वेबसाइट में वो ये हुआ है एडिशनल एक्शन का। जब आप एडिशनल एक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाएगा डाउनलोड फॉर्म टेन ए सी, यानी कि आपका जो ऑर्डर आया है एट्टी जी ट्वेल्व ए का registration का, चाहे वो प्रोविजनल है चाहे वो फाइनल registration है, जो आपके पास ऑर्डर आया उसको यहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि मैंने इसके लिए भी वीडियो बनाई थी कि आप उसको ऑनलाइन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, आप इस वीडियो को रेफर कर सकते हैं, वीडियो का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। लेकिन जो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट बात मैं करने वाला हूँ वो करने वाला हूँ कि ये सरेंडर फॉर्म टेन ए सी, बिल्कुल यानी जो अभी जो फंक्शन एनेबल हुआ है, जो नया फंक्शन यहाँ पे आ गया है Income Tax में, वो ये है कि सरेंडर फॉर्म टेन ए सी, यानी कि यहाँ पे आप क्लिक करके अपने फॉर्म को, यानी कि अपने जो आपको ऑर्डर मिला है, ऑर्डर कॉपी जो आई है या registration जो मिला है, प्रोविजनल है चाहे फाइनल है, उसको आप सरेंडर भी कर सकते हैं, उसका आप कैंसिलेशन रिक्वेस्ट भी यहाँ से क्लिक करके डाल सकते हैं। सो गाइज, यही था मेरा वीडियो का पर्पस बनाने का कि आपको जल्दी से अपडेट दे दूं जो दो लेटेस्ट अपडेट्स आए हैं हमारे। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी क्वेरी है, कुछ भी सजेशन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर उसका रिप्लाई करेगी। और हाँ, इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन दी होगी, कुछ ना कुछ एक सोल्यूशन प्रोवाइड किया होगा, इसलिए इस वीडियो को हमारी लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नीचे लाल बटन है उसको दबाएं ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम टाइम पे मिलती रहे।